जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर और अपनी ये जो है एक हज़ार प्रश्नों की सीरीज चल रही है जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 136 झांकी प्रियतम ना राम वैदेही पंक्ति तुलसीदास की किस रचना से उद्धृत है? तो कौन सी रचना है तुलसीदास की वह बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 136 का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर तीन यानी कि विनय पत्रिका आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सा जो है विनय पत्रिका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन की बात करें, इनमें से किस कवि को ब्रज कोकिल कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वह कवि हैं, कौन है वह कवि जिनको क्या कहा जाता है? ब्रज कोकिल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 137 का सही आंसर बताना है और क्वेश्चन नंबर 137 का सही आंसर है सत्यनारायण कविरत्न। विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर है, सत्यनारायण कविरत्न आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 138 है कि संत साहित्य में सबसे अधिक पंडित कवि कौन है? तो संत साहित्य में बताना है तो चार विकल्प हैं आपके यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर है 138, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और 138 का जो सही आंसर है दादू आपका यहाँ पर सही आंसर है दादू दयाल। दादू दयाल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर राइट आंसर है। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर चार राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है दुल्हन गावहू मंगलाचार जो है पद किसके द्वारा रचित है? यह पद किसके द्वारा रचित है? तुलसीदास जी, कबीरदास जी, सूरदास जी या रसखान जी? तो चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का, एक सौ उनतालीस का जो सही आंसर है कबीरदास जी आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि रामचरितमानस में कितने कांड है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रामचरितमानस में कितने कांड हैं यह आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो कितने कांड हैं रामचरितमानस में? क्वेश्चन नंबर 140 का सही आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 140 का सही आंसर है सात, यानी कि विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर है। रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो सात आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है मनुष्य मानुष मानुष प्रेम भवु वैकुंठी जो पंक्ति है यह किस कवि की है यह बताना है। तुलसीदास जी की, मंझन की, मलिक मोहम्मद जायसी जी की या कुतुबन की। क्वेश्चन नंबर 141 का सही आंसर क्या होगा?
यह पंक्ति बताना है, यह पंक्ति किसकी है? तो मलिक मोहम्मद जायसी आपका विकल्प नंबर तीन यहाँ पर राइट आंसर है। मलिक मोहम्मद जायसी जी की यह पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 142 है, ritikal में श्रृंगार काल, ritikal को श्रृंगार काल की संज्ञा देने वाले विद्वान कौन है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 142 का सही आंसर बताना है, ritikal को श्रृंगार काल की संज्ञा देने वाले विद्वान है रामचंद्र शुक्ल, धीरेन्द्र वर्मा या विश्वनाथ प्रसाद या मिश्र बंधु। तो 142 का सही आंसर है आपका विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 143 है, कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 143 का राइट आंसर है केशव या चिंतामणि, बोधा या ठाकुर। तो क्वेश्चन नंबर 143 का जो सही आंसर है आपका वह है केशव, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए आगे के आगे के कवि रीझई हैं तो कविताई ना तो राधिका कन्हाई सुमिरन को बहानो है। यह पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति बताना है किस कवि की है। क्वेश्चन नंबर 144 का सही आंसर बताना है किस कवि की है यह पंक्ति, मतीराम की, भिखारी दास की, रसलीन की या बिहारी की। तो क्वेश्चन नंबर है आपका 144 और इसका जो सही आंसर है भिखारी दास, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, भिखारी दास जी की यह पंक्ति है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 145, इनमें से कौन सी रचना मतीराम की है? तो कौन सी रचना है जो मतीराम की है वह बताना है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 145 का सही आंसर तो बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 145 का यहाँ पर जो सही आंसर है कि इनमें से कौन सी रचना मतीराम की है, तो आपका सही आंसर है ललित ललाम। ललित ललाम विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है, ललित ललाम राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, मोही तो मोरे कवत्य बनावत के कवि कौन है? तो इसके कवि बताना है, मतीराम है, चिंतामणि है, रसलीन है या घनानंद है। क्वेश्चन नंबर 146 का सही आंसर, चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध हैं। मोही तो मोरे कवित्व बनावत इस के कवि हैं कौन है? इसके कवि हैं घनानंद, बिल्कुल विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, घनानंद आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन है क्या है, सुजान चरित किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का आंसर सैंतालीस का राइट आंसर बताना है, क्या होगा, घनानंद की है, ठाकुर की है, सूदन की है या बोधा की है? सुजान चरित किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर तीन यानी कि सूदन। सूदन आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका तीन यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है क्या है, कवि कुल कल्पतरु किसकी रचना है? कवि कुल कल्पतरु बताना है, यह है किसकी रचना है? चिंतामणि, देव, केशव या मतीराम। तो क्वेश्चन नंबर 148 का जो सही आंसर है, कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं चिंतामणि। चिंतामणि आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रीति मुक्त कवि कौन है? यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का सही आंसर बताना है, रीति मुक्त कवि कौन है? रीति मुक्त कवि बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध हैं। आंसर बनता है तो आपके लिए कमेंट में जरूर बताते जाना और वीडियो को लाइक अवश्य कर लें सभी लोग। और रीति मुक्त कवि पूछा एक सौ उनचास का सही आंसर है घनानंद, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। घनानंद जी जो है रीति मुक्त कवि हैं। अगला क्वेश्चन है क्या है, देखिए आप, आपका अगला क्वेश्चन ये है कि अमीय हलाहल मद भरे श्वेत श्याम रत्नार जियत मरत झुकी झुकी परत जेही चितवत एक बार। उपरोक्त दोहा किस कवि का है? यह दोहा बताना है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 150 का सही आंसर क्या है, यह दोहा बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 150 है बिहारी और रसलीन, रसखान या ठाकुर, ये चार विकल्प दिए गए हैं और इसका सही आंसर है रसलीन। रसलीन का यह दोहा है, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ छंद विमोचन से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है यह बताना है, वह कौन सा ग्रंथ है जो छंद विवेचन से संबंधित नहीं है? प्राकृत, पिंगलम, छंदो मंजरी या श्रुतबोध या ब्रह वारीस। तो इस प्रकार चार विकल्प हैं और आपका सही आंसर है यहाँ पर ब्रह वारीस, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन, इनमें से किस कवि ने लक्ष्मण ग्रंथ नहीं लिखा? देखिए नहीं पूछा है तो नहीं लिखा, किसने नहीं लिखा है? क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन का सही आंसर बताना है, तो एक सौ बावन का सही आंसर है आपका क्या है राइट आंसर? घनानंद। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, घनानंद आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है कि ritikal के किस कवि में भक्ति और श्रृंगार का समन्वयक समन्वयात्मक योग है, होता है, योग है, योग बताना है तो किसमें है यह बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन का राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन का सही आंसर बताना है और आपका सही आंसर है सेनापति। सेनापति विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, देखिए अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित पंक्ति किस रचनाकार की है? तो यह पंक्ति बताना है किस रचनाकार की है। तंत्रीनाद कवित्य रस सरस राग रति रंग, अन बूढ़े बूढ़े तिरे जे बूढ़े सब अंग। यह जो पंक्ति है यह किस रचनाकार की है, यह बताइए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन का राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या है? बिहारी। बिहारी यानी कि विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, देखिए अतुसूदो स्नेह को मार्ग है, किसकी उक्ति है? अति सूदो स्नेह को मार्ग है, यह उक्ति बताना है। क्वेश्चन नंबर 155 का राइट आंसर बोधा, ठाकुर, घनानंद या आलम। क्वेश्चन नंबर 155 है और 155 का जो सही आंसर है आपका वह है घनानंद। घनानंद आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका तीन यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन है, ए, क्या है? ऋतु वर्णन के लिए विशेषता ritikal का कौन सा कवि प्रसिद्ध है? तो ऋतु वर्णन के लिए बताना है ritikal का कौन सा कवि जो है प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन है और इसका जो सही आंसर है वह है आपका क्या है राइट आंसर? सेनापति। विकल्प नंबर आपका तीन यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है सेनापति। अगला क्वेश्चन है स्वच्छंद प्रेम का निबंध गायक कौन है? तो इसके गायक बताना है कौन है, वृंद है, आलम है, बिहारी है या मतीराम है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ संतावन का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह है आलम। आलम यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, आलम आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठावन, देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर, उस इस उक्ति को किस कवि की रचना ने चरितार्थ किया है? तो यह बताना है क्वेश्चन नंबर एक सौ अंठावन का सही आंसर ठाकुर, देव, बोधा या बिहारी। तो इस उक्ति को किस कवि की रचनाओं ने चरितार्थ किया है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर बिहारी। बिहारी यानी कि विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्या है अगला क्वेश्चन, मतीराम की प्रसिद्धि का आधार स्तंभ कौन सा ग्रंथ है? मतीराम की प्रसिद्धि का आधार स्तंभ कौन सा ग्रंथ है? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ का सही आंसर बताना है और एक सौ उनसठ का आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है रसराज। रसराज यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है क्या है, काव्य निर्णय ग्रंथ किस कवि का है? काव्य निर्णय ग्रंथ जो है किस कवि का है? तो क्वेश्चन नंबर 160 का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर वह है क्या है राइट आंसर, भिखारी दास। विकल्प नंबर सा, विकल्प नंबर सी जो है आपका यहाँ पर वह राइट आंसर है, भिखारी दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो इस प्रकार आज की वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पर 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। तो 25 क्वेश्चन में से आपसे सही कितने बने हैं आपके लिए कमेंट में बताना है। और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें।
ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।